दुनिया का सबसे बड़ा रहस्य अचानक नाचने लगी 400 महिलाएं और फिर होने लगी मौत दुनिया में कई सारी रहस्य आज भी अंसुल्जी हैं जिसे आज तक कोई भी सुल्जा नहीं पाया बेग्यानिकों ने कुछ रहस्यों से पर्दा हटा तो लिया लेकिन दुनिया कुछ रहस्य चीजों से अभी तक कोई पर्दा नहीं हटा पाया इसलिए हम आपको बताने जा रहे हैं उन रहस्यों के बारे में जो अभी तक लोगों के लिए अभूश पहली बनी हुई है दडांसिंग प्लेग आफ 1518 साल 1518 में गर्मी के दिनों में सहर इस्ट्रास बर्ग में एक महिला ने सडक पर नाचना शुरू कर दिया पूरा दीन और पुरी रात वह नाचती रहती थी इसे बीच एक हपते के भीतर ही 34 दूसरी महिलाओं ने भी उस महिला के साथ नाचना शुरू कर दिया उनको नाचते हुए देखकर ऐसा लगता है कि उनके अंदर किसी बुरी आत्मा का वास हो गया है नाचने का ना तो कोई बड़ी वजह थी और नहीं कोई ऐसा खास मौका जिस पर नाचा जा सके एक महिने के भीतर ही नाचने वाली महिलाओं की संख्या 400 के पार पहुच गई इसके बाद धार में एक पुरोहित से लेकर बेग्यानिक तक बुलाए गए नाचते नाचते कई महिलाओं की हालत खराब होने लगी यहां तक कि महिलाओं की नाचते नाचते मौद भी होने लगी इसके बाद उनके लिए इस्टेज बनाये गए और अलग से हाल बनाया गया सबी लोगों का ऐसा मानना था कि डांस कर रही मैलाओं की इस्तिती में तभी बदलाव आएगी जब वोह दिन रात नाच पाएगी इस घटना के पीछे कई तरह की थेयोरी दी गई जहर एपिलेपसी सामोहिक मानसिक बीमारी भी बताई गई लेकिन फिर भी इस एतिहासे घटना का आज तक कोई संतोस जनक जबाब नहीं मिल पाया दे एस एस औरंग मेडान साल साल 1947 के जून माह में मलक्का की खाडी में ब्यापारिक मार्ग से कई जहाच गुजर रहे थे इसी दोरान एक SOS संदेश पहुचा की जहाच के सभी क्रू मेंबर्स की मौत हो गई नजदिक के जहाच सिगनल का सोर्स पचानते हुए उसकी तरफ बढ़े सबसे नजदिक का मर्चंट सिब्दज सिल्वर इस्टार्ट सिगनल की तरफ तेजी से पहुची औरंग मेरान आते ही सभी लोग हैरान रह गए देखा तो हर क्रू मेंबर्स की मौत हो गई थी जहाच पर लासे इधर उधर भिखरी पड़ी हुई थी कई लोगों की आखे खुली भी हुई थी और उनके चेहरे से डर साफ नजर आ रहा था यहाँ तक की जहाच पर सावर एक उत्ती की भी मौत हो गई थी बॉयलर रून में सवो के नजदीक जाने पर क्रू सदस्यों को बहुत ठंड लगने लगी जबकि तापमान 110 डिगरी था हैरान कर देने वाली बात यह थी की मरने वाले लोगों के सरीर पर किसी तरह की कोई चोट नहीं आई थी दस सिल्वर इस्टार के कुरू सदस्यों ने वापस अपनी सिप पर जाने का फैसला लिया इससे पहले की देख के नीचे से धुआ निकलने लगा एस एस अरंग मेडान में धमाका होने से पहले ही वे किसी तरह अपनी सिप पर वापस पहुच गए कुछ लोगे ने इस पुरी घटना के प्राकृतिक गैसों के बादल बनने का हवाला दिया लोग इसके पीछे सूपर नैचूरल पावर को जिमिधार बताया डेट वैली कैलिफोर्निया डेट वैली के नाम से कोख्यात इस जंगपर धेर सारे पत्थर मौजूद है इस सुखे मरुस्थल पर अलग-अलग वजन के ये पत्थर बड़े रस्से में धंग से मौजूद है कुछ पत्थर तो ऐसे लगते हैं जैसे ओग ही सटते हुए आगे बढ़ रहे हैं उनके पीछे लंबी लकीर मौजूद है यहां का नजारा देखकर आपहरान हो सकते हैं किसी इनसान या जानवर के जरिये इन पत्थरों को घंसिटेने के कोई भी सबूत नजर नहीं आते कुछ लोगों का मानना है कि भोगोलिक बदलाव वतुफान के कारण पत्थर कुछ इस तरह मौजूद है नाजका लाइंस नाजका रेगिस्तान दच्छडी पेरू पेरू में इस्तित इस रेगिस्तान पर ऐसी कई सारी आकरितियां बनी हुई हैं जिसे देखकर आप हैरान हो सकते हैं इन में कुछ ऐसी आकरितियां इंसानों पौधों और जानोरों की मालूम पड़ती है इसके अलावा रेगिस्तानी सतह पर सीधी रेखाएं भी दिखाई पड़ती है ऐसा माना जाता है कि ए रेखाएं 200 इसापुरों से यहां मौझूद हैं ए रेखाएं करीब 500 और किलोमीटर में फैली हुई हैं हेलिकाप्टर की मदद से इन्हें और साफ देखा जा सकता है इसके बारे में यह भी कहा जाता है कि यहां दूसरे ग्रहों से आई UFO उतरे थे जिसके चलते सत्वा पर इतनी सनवचनाय बनी थी दोस्तो आज के लिए बस इतना ही आज का वीडियो एक कैसा लगा हमें कमेंट बाक्स में जरूर बताईए अगर इस वीडियो आपको अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के साथ से जरूर करें अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आइकन अन करतेजिए तो मिलते हैं आपकी साथ अगले वीडियो में और थैंक्स फार वाचिंग